हाव तो फिक्स सैमसंग M21 केमरा एप नोट आपिनिंग प्रॉब्लिम नमस्कार दोस्तों सुवागर आप सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बता हूंगा कि कैसे आप अपने सैमसंग के डिवाइस पे कीमरा एप नौट आपिनिग प्रॉब्लिम सॉल्फ के से अगर गर आपकी यहाप काम नहीं कर रहें कैमरा अप में प्रॉब्ल्म हैं कैमरा जो अप में प्रॉब्ल्म है है जिसके वज़र से यहां पर आपका camera app काम नहीं कर रहा है ठीक है तो आपको complete solution देखना है वीडियो को अंतक देखना है जो भी solution बताने वाला उसको follow करना है problem को fix करना है वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पेसा कामाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी problem के रिगार्डिंग पर आप हमें चीज बतर है तो यह जो एफ है उसको हम अपडेट कर सकते या नहीं कर सकते वह हम चेक करेंगे ठीक है यहाँ पर कैसे करेंगे हम प्लेष टॉटर में जाएंगे और टाइब करेंगे याप डृट सेच केमरा ठीक है सैमसिंन केमरा करके हम सब्साइब करेंगे तो एगर डोस्तों यहां पर अगर मिल जाएंट फीज को खिर हैं अगर नहीं अभी अगर हम सेटिंग बढ़ जाते तो यहां पर भी कोई आप्शन नहीं है उसको अपडेट करने गा तो बस वह एस रहेगा ठीक है अभी दोस्तों गैलेक्सी स्टॉर का एक आप्शन है तो गैलेक्सी स्टॉर में भी हम चेक आउट कर लेते हैं तो दोस्तों यहां पर भी मैंने पुरा चेक करके देखा है तो आप्शन दोस्तों यहां पर नहीं मिल रहा है ठीक है तो यहां पर हम दुबारा से चेक करते हैं तो यहां पर भी ऑप्शन नहीं है औक तो यहां पर ऑप्षेन नहीं है तो हम अपडेट नहीं कर सकते हैं अभी हम जाएंगे सेटिंग एपस के अंदर पे उसके बात केमरा ओप्षेन को सेलेक करेंगे और उस एप को जो है यहां पर रिसेट करेंगे टिका इस तुर ऑप्षेन पर जाना है in देटा पर क्लिक करने और देटा को कुलियर कर दिनना है जैसे दूस्तों इसका डेटा क्लियर अगर प्राव्लेम सोल्फ होते हैं ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो एक बड़ को अपडेट करें कि सब्सक्राइं एक करें कि अब प्रॉबर्ल्म को क्या कर सकते हैं यह उठाइं इन्हीं चांस अगर आपको दुबारा से प्रावलम आते तो आप वे जाफ्टे खेजरें मिन लेकिन उससे जाने से अच्छा आप कोई camera app यहां से आप install कर लें ठीक है कोई camera app यहां से install करते हैं और उसको आप दूस्तों by default यूज्ज कर सकते हैं ठीक है कोई डिक्कते हैं आपको नहीं होगा क्योंकि दूस्त अगर हम factory reset करते हैं तो हमारे सारे data जो ही clear हो जाते हैं और कई सारे डिक्कते आ जाते हैं अगर हम भूल जाते हैं उसको सेफ करना तो डिलेट हो जाते हैं तो इसलिए दोस्तों मैं आपको यहां पर यह option बता रहा हूँ लेकिन दोस्तों यह आपके उपर में depend करते हैं अगर आपको factory reset करना है कर सकते हैं ठीक है अगर आप यहां पर आप प्रिफर्ड करते हैं ठट पर आप्रिकेशन तो आप वह भी कर सकते हैं तो इस तरीके से ही दोस्तों आप अपने प्रॉब्लिम को फिक्स कर पाऊगे उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा टेंक्स रोचिंग